जैसा कि आप लोगों का क्लास 11 से मई मंथ का मासिक परीक्षा होने जा रहा है, तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि प्यारे साथियों 30 मई के दिन जो है ना आप लोगों का Chemistry का पेपर होने जा रहा है। तो अभी के वीडियो में ना Chemistry का बिल्कुल ओरिजिनल पेपर का जो है ना प्यारे बच्चों Subjective के साथ में ऑब्जेक्टिव का आंसर की बताऊंगा, साथ में आपको इसका वीडियो वगैरह कहाँ मिलेगा ये भी बताने वाला हूँ। साथ में आगे का जो आपका पेपर होने वाला है उन सभी का क्वेश्चन वगैरह आप कहाँ से देख पाएंगे, बिल्कुल वो चीज़ हम आपको आपको आगे बताएंगे, ठीक है। तो उससे पहले देखिए आप लोगों का विषय कोड 118 रहेगा, टाइम आपको एग्जाम में डेढ़ घंटा का मिलेगा, टोटल 50 नंबर का एग्जाम होगा। तो चलिए फटाफट से आगे बढ़ते हैं। आप देखिएगा प्यारे बच्चों, यहाँ पर जो सबसे पहले सेशन ए में दिया गया ना, खंड अ में दिया गया है ऑब्जेक्टिव प्रश्न 1 से लेकर के 30 तक है, इसमें से मात्र आपको 25 प्रश्न बनाना है। तो देखिए सबसे पहला नंबर प्रश्न बोला गया है जो ना ऑक्टेट, जो ना ऑक्टेट नियम के आ, नियम किस अणु के लिए मान्य नहीं होगा। तो बिल्कुल याद रखिएगा पहला का ऑप्शन नंबर यहाँ पर बिल्कुल भी होगा CO2 का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा 2 नंबर है, वह अणु जो लुईस अम्ल नहीं है वह क्या होता है। याद रखिएगा ये होता है सी सी एल फोर होता है, तो ऑप्शन सी बिल्कुल राइट होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखिएगा क्वेश्चन नंबर आपसे 3 नंबर बोला है एक सिग्मा आबंध किसके अति व्यापन से बनता है। तो बिल्कुल राइट आंसर 3 का हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि एस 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 पी या फिर पी पी आर्टिबल आंतरिक अक्ष के साथ, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल यहाँ पर जो है ना राइट हो जाएगा। आगे का क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर ना आठ चार नंबर बोला है सबसे मजबूत बंध क्या है, ठीक है, बंधन। तो राइट नोट करिएगा, राइट आंसर ऑप्शन होगा one S minus one S. Next question है वांड क्रम जितना अधिक होगा उतना ही अधिक होगा, ये क्या होता है प्यारे बच्चों, बिल्कुल याद रखिएगा 5 का ऑप्शन डी होगा, अनुचुंबकत्व होता है, तो ऑप्शन डी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 6 नंबर है परमाणु क्रमांक छः सोलह वाले तत्व के अनुचुंबकीय द्वि परमाणु का अणु में अनुगमित इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होती है। तो बिल्कुल 6 का याद कर लीजिएगा, ऑप्शन बी होगा, यानी कि ये आपका 2 के बराबर होता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखिएगा आपसे बोला जा रहा है प्यारे बच्चों प्रश्न नंबर जो ना 7 नंबर प्रश्न है कि किस अणु का आकार रैखिक होता है। तो याद रखिएगा ये होता है एस ओ टू में। क्वेश्चन नंबर आप देखिएगा तो बोला जा रहा है 8 नंबर किस अणु में सभी बंध बराबर नहीं होते हैं। तो राइट आंसर 8 का हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि A L F three. Question number 9 है ओजोन अणु का कोणीय आकार क्या होता है। तो याद रखिएगा प्यारे बच्चों इसका हो जाता है 9 है ना, तो बिल्कुल यानी कि one two pi two alpha और 1 पाई होता है 1 में, तो ऑप्शन बी होगा। आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर ना 10 नंबर बोला जा रहा है प्रश्न की यौगिक एक्स में सभी बंधन कोण बिल्कुल 109 डिग्री से 28 डिग्री है, तो एक्स का वैल्यू क्या होगा। याद रखिएगा 10 का ऑप्शन नंबर यहाँ पर यह हो जाएगा, यानी कि क्लोरोमीथेन हो जाएगा।
ग्यारह नंबर है ओ एफ जो ना ओ ओ एफ टू में बंधन बनाने के लिए कौन से आर्टिकल्स जो ना ओवर ओवर लैंप होते हैं? तो याद रखिएगा ग्यारह का राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, यानी कि एस पी माइनस में टू पी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्नलिखित में से कौन सा आइसो स्ट्रक्चर है? तो याद रखिएगा प्यारे बच्चों बारह का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, यानी कि एन एच थ्री चूंकि बी एफ थ्री हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह है, शून्य द्विध्रुव आघूर्ण वाला अणु क्या है? तो याद रखिएगा तेरह का राइट आंसर बिल्कुल यहाँ पर जो है ना ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, यानी कि C H three C H two C L two होगा, यानी ऑप्शन आप लोग बी को नोट कर लीजिएगा। बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर आप देख लीजिएगा चौदह नंबर है, पी सी एल फाइव और गैस जो ना पी एल सी जो ना P C L five gas ध्रुवीय है, क्यों है प्यारे बच्चों? तो याद रखिएगा चौदह का ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी कि P single bond C I बंधन ध्रुवीय होती है, तो ऑप्शन होगा सी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, किस अणु का द्विघूर्ण आघूर्ण का मान उच्चतम होता है? तो पंद्रह का याद रखेंगे ऑप्शन ए होगा एच सी एल, यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर ना सोलह नंबर बोला जा रहा है, वह आयन जो सीओ के साथ जो ना सम इलेक्ट्रॉनिक और जिनका जो ना आबंध क्रम समान है वह क्या होता है? तो याद रखिएगा सोलह का ऑप्शन नंबर डी होगा, यानी कि एन पर पावर प्लस इंटू नीचे में हो जाएगा डाउन में टू। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्रह है, आणविक कक्षीय सिद्धांत के आधार पर सीओ अणु का आबंध क्रम क्या है? तो सत्रह का आप याद रखिएगा राइट आंसर डी होगा, यानी कि दस के बराबर होगा। अठारह नंबर प्रश्न है, ओ प, ओ पर जो ना ओ पर जो ना पावर माइनस और डाउन हो जाएगा टू में प्रति आबंध इलेक्ट्रॉन युग्म की संख्या क्या होगी? तो याद रखिएगा अठारह का बी होगा तीन हो जाएगा। देखिएगा क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, न्यूनतम बंध ऊर्जा वाली प्रजाति क्या है इनमें से? तो बिल्कुल आप उन्नीस नंबर का याद रखिएगा right answer option number A हो जाएगा, यानी कि एन एच टू हो जाएगा, नाइट्रोजन कह सकते हो, ठीक है ना, एन टू होगा डायरेक्ट। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की ओर, सहसंयोजक बंध युक्त यौगिक इनमें से क्या है? तो बिल्कुल बीस का राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, एस ओ थ्री हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने बोला जा रहा है इक्कीस नंबर प्रश्न बोला जा रहा है, डैश डैश में अंतराण्विक हाइड्रोजन बंध मौजूद नहीं होते हैं, वो इनमें से कौन सा फॉर्मूला हो सकता है? तो प्यारे बच्चों आप लोग बिल्कुल याद रखिएगा एक इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि C H three C H two O H हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बाईस नंबर है, बर्फ में पानी के अणुओं द्वारा बनने वाले हाइड्रोजन बंधों की अधिकतम संख्या क्या होती है? तो बाईस का आप याद रखिएगा और राइट आंसर ना ऑप्शन ए हो जाएगा, चार के बराबर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर देखिएगा तेईस नंबर है, वॉर्न हैवर चक्र का प्रयोग मुख्यतः डैश डैश निर्धारण के लिए किया जाता है, किसके लिए किया जाता है? तो याद रखिएगा ये क्या जाता है इलेक्ट्रोनी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी के लिए, ठीक है। तो बिल्कुल ऑप्शन डी होगा। चौबीस है, जल में आयनिक यौगिक के विघटन के लिए उत्तरदायी बल इनमें से क्या है? तो चौबीस का याद रखिएगा ऑप्शन ए होगा, यानी कि द्विध्रुव द्विध्रुव बल होगा। चलिए तो इसके आगे क्वेश्चन नंबर पच्चीस आपसे बोला है, सर्वाधिक संयोजन सहसंयोजी हाईलाइट इनमें से क्या है? तो बिल्कुल आप पच्चीस का याद रखिएगा, right answer option number C होगा, यानी कि A L B R three होगा। तो प्यारे बच्चों पच्चीस ही क्वेश्चन आपको बनाना है, तो मैं पच्चीस क्वेश्चन का ही उत्तर बताऊंगा, बट आप यहाँ पर देख सकते हो सारा क्वेश्चन है। तो आगे मैं इसका उत्तर कैसे डाउनलोड करना है सारा सिखाऊंगा, वीडियो में बने रहिए। देखिएगा अभी लघु उत्तरीय प्रश्न है, एक से लेकर के दस तक के Subjective है, इसमें से मात्र आपको पाँच बनाना होगा, ठीक है। तो आप देखिए पहला नंबर प्रश्न है, सीओ अणु की लुईस जो ना डॉन्ट संरचना क्या है? क्वेश्चन नंबर दो है, ऑक्टेट सिद्धांत में कमियों को बताएं। तीन नंबर है, अनुनाद के संदर्भ में सीओ पर पावर जो ना two minus down three ion की संरचना व्याख्या करें। चार नंबर है, स्पष्ट करें कि वी ई एच टू अणु में शून्य द्विध्रुव आघूर्ण क्यों होता है। तो लगातार मैं पाँच नंबर क्वेश्चन का उत्तर बताऊंगा, ठीक है। डाउनलोड कहाँ से करना है डायरेक्ट बताऊंगा, ठीक है। वीडियो में बने रहिए आप लोग, चैनल को भी सब्सक्राइब करिए नेक्स्ट पेपर के लिए। पाँच नंबर है, सिग्मा और पाई बॉन्ड के बीच अंतर होगा, तो पाँच नंबर तक का उत्तर बताऊंगा, बट सारे क्वेश्चन लिख लीजिए। हाइड्रोजन बॉन्ड की परिभाषा परिभाषा करें या जो ना वाउंडर वाल्स बलों से कमजोर या मजबूत है। सात नंबर है, C C two H H four और सी टू एच टू अणुओं के कार्बन परमाणुओं के बीच दोहरे बंध और एक ट्रिपल बंधन के गठन दर्शाने वाला चित्र का बनाए। आठ नंबर है, एन एच थ्री और एन एफ थ्री में से किसका द्विगुण आघूर्ण अधिक है और क्यों है। चलिए इसके आगे नौ नंबर है, आप बॉन्ड ऑर्डर के संदर्भ में बॉन्ड शक्ति को कैसे व्यक्त करेंगे करते हैं। दस नंबर है, आयनिक बंधन बंधों के निर्माण के लिए अनुकूल कारक लिखिए। तो ये था शॉर्ट क्वेश्चन यानी दो नंबर वाला। आगे देखिएगा यहाँ से आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न प्यारे बच्चों, इसमें एक से लेकर ग्यारह से लेकर के पंद्रह तक है, आपको मात्र तीन ही प्रश्न बनाना है। तो ग्यारह नंबर प्रश्न है, परमाणु कक्षों जो ना कक्षों के संकरण से तात्पर्य क्या है, इसका पूरा आपको बताना है, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर बारह है, B two B E two अणु के अस्तित्व क्यों है, यह समझने के लिए आयनिक कक्षीय सिद्धांत का उपयोग करें। क्वेश्चन नंबर तेरह, पी सी एल फाइव के मामले में संक्रमण का वर्णन करें, जो ना इक्वाटोरियल बंध की तुलना में कक्षीय बंध लंबे क्यों हैं। क्वेश्चन नंबर आप देखिए यहाँ पर प्रश्न आपसे देखिए मैं लगातार तेरह नंबर तक आई तीन क्वेश्चन बनाना है तो बता दूंगा, ठीक है, बट क्वेश्चन दिखा देता हूँ। चौदह नंबर आप ये देख सकते हो, पंद्रह नंबर ये रहा। तो आप चलिए इसका उत्तर आप कहाँ से डाउनलोड करेंगे वो बता देता हूँ, क्योंकि वहीं पर आपका प्यारे बच्चों सारा उत्तर आपको मिलेगा ऑल सब्जेक्ट का, ठीक है। तो चलिए बढ़ते आगे। तो प्यारे साथियों आपको ना क्या करना है, सबसे पहले अपने फोन में Google या फिर किसी भी क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना, सर्च बार के आइकन पे क्लिक करना है और आपको Mithun Study Centre सर्च करना है। देखिए मैं पहले ही सर्च कर कर लेना है सर्च, ठीक है। कैसे करना है, आप बस Mithun Study Centre Google में या क्रोम में आकर के सर्च करेंगे इसे। उसके बाद आपको थोड़ा सा ऊपर करना है, तो देखिएगा फर्स्ट में आपके सामने Mithun Study Centre का ऑफिशियली वेबसाइट आएगा। मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ ताकि आप आराम से पहचान लेना, क्योंकि सारा एग्जाम होगा, सारा पेपर यहीं पर मिलेगा। तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। इसके बाद आपको आराम से स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे आइएगा तो Class 11th का एक आपको सेशन यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो ये देखिए, ये रहा Class 11th का सेशन और ये फर्स्ट में जो लिखा हुआ है ना Bihar board class eleventh May monthly exam के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको प्यारे बच्चों एक बार यहाँ भी पेज को रिफ्रेश कर लेना है, ठीक है। इसके बाद आपको आराम से स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। इस प्रकार से आप लोग आएंगे प्यारे बच्चों। तो यहाँ पर देखिएगा, मैं आपको बता दूं Whatspp Group का और Telegram ग्रुप दोनों का यहाँ पर लिंक भी आपको दिया गया है, तो आप इसे जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि इसी ग्रुप में नोटिफिकेशन भी आपको मिलेगा, ठीक है। उसके बाद नीचे आइएगा तो ये रहा प्यारे बच्चों साइंस वाले बच्चों के लिए सेशन। आप देख सकते हो फिजिक्स, Chemistry, मैथ सारा है, ठीक है। मैं दिखा दे रहा हूँ। बायोलॉजी है, इंग्लिश, हिंदी, इसके अलावे उर्दू वाले छात्रों के लिए उर्दू, एग्रीकल्चर सारा है। तो हमें जैसे भी डाउनलोड करना है प्यारे बच्चों Chemistry का, ठीक है ना। तो Chemistry है, डाउनलोड लिखा है सामने, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद पेज को एक बार नीचे की ओर खींच देना, रिफ्रेश हो जाएगा। इसके बाद आराम से स्क्रॉल डाउन करना, नीचे इस प्रकार से आप लोग चले आना, ठीक है। इस प्रकार से आओगे, देखो सारे ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का आंसर की मैं यहाँ पर अपडेट कर दिया हूँ। आप यहाँ पर आकर के तीसों प्रश्नों का आंसर की पूरा लिख लीजिए सेम टू सेम, ठीक है, और एग्जाम में जाके लिख लेना। इसके अलावा नीचे आओगे तो देखो यहाँ पर Subjective प्रश्नों का आंसर की दिया गया है, इंग्लिश मीडियम हिंदी मीडियम दोनों में है। शॉर्ट क्वेश्चन है, देखो यहाँ पर ऊपर में इंग्लिश पहला नंबर क्वेश्चन का आप देखेंगे, पहला नंबर क्वेश्चन का ऊपर में इंग्लिश हिंदी मीडियम में उत्तर है, उसके अलावा नीचे में इसी का इंग्लिश मीडियम में है। तो इस प्रकार से आप देख लेना, इंग्लिश में लिखा होगा नीचे पहले ऊपर में इंग्लिश मीडियम के लिए, तो हिंदी में है तो हिंदी मीडियम वाले अपना हिंदी में लिखेंगे, इंग्लिश मीडियम जिनका भी होगा वो अपना इंग्लिश में लिखेंगे, ठीक है। आप लोगों को मैं पहले ही समझा रहा हूँ। तो ये तेरह तीन नंबर का उत्तर हो जाएगा, ये चार नंबर का हो जाएगा। इसके अलावा आप थोड़ा सा और ऊपर करेंगे तो ये आपका पाँच नंबर का, तो दस नंबर के लिए शॉर्ट क्वेश्चन हो गया। लॉन्ग क्वेश्चन में यहाँ पर दिया गया है, इसमें आप ग्यारह नंबर का देख सकते हैं, बारह नंबर का देख सकते हैं। इसके अलावा आप थोड़ा सा और ऊपर करेंगे तो यहाँ पर आपको तो है ना तेरह नंबर का भी उत्तर मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आप यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। और आपका जो भी एग्जाम होने वाला है, जैसे कि आपका फिजिक्स का होगा तो फिजिक्स का डाउनलोड इसके सामने, मैथ का होगा तो ये कर लेना है, बायो का होगा तो बायो का कर लेना, इंग्लिश का होगा तो इंग्लिश का, हिंदी उर्दू जो भी है ना कर लेना, ठीक है। तो चलिए बाय बाय।